हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे एंड आपकी एजुकेशन अच्छे प्लेटफॉर्म पे चल रही होगी, राइट है, श्योर है। तो चलो ठीक है, तो आज का आप सभी का welcome है आपके प्यारे से एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR college. तो आप सभी का मोस्ट मोस्ट welcome है। जैसे कि बात करें लेक्चर्स की, तो आज का वीडियो 11th standard के लिए है। जो बच्चा 11th standard में है, आज हम लोग सीखने वाले लेजर। जिस तरीके से प्रीवियस वीडियो हमने अपलोड किया था तो उसमें बहुत सारे हमने लेजर सीखा था कि लेजर किस तरीके से बनाया जाता है, लेजर का हर पार्टिकुलर अकाउंट बनता है, हर डिफरेंट डिफरेंट एंट्रीज के अकाउंट बनते हैं। तो इसमें भी हम लोग वही करने वाले और आज भी कुछ इंटरेस्टिंग है, थोड़ा बड़ा समय मगर करेंगे साथ में, तो आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। इसमें आपको क्या हेल्प होएगा कि आपको जनरल बनाना भी आ जाएगा और आपको लेजर बनाना भी आ जाएगा, मतलब आपको एक ही वीडियो में दोनों चीज सीखने मिलेगा, ठीक है। ओके, तो लेक्चर नंबर 5 पे चैप्टर नंबर 4 है, इंस्टा आईडी सूरज अंडर करके है, अनसॉल्व क्वेश्चन है, टेक्स्ट बुक क्वेश्चन नंबर 6 और टेक्स्ट बुक का पेज नंबर है 119, ठीक है। तो आप वहां से भी क्वेश्चन देख सकते हो। चलिए, तो जैसे हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ बच्चों, क्या दिया हुआ है, prepare cash account, bank account, purchase account, sales account and capital account and the balance the same in the books of Madan Lal 2019 August. मतलब कि मदन लाल का आपको लेजर प्रिपेयर करना है। कौन कौन सा करना है देखिए, सिर्फ कैश अकाउंट करना है, बैंक अकाउंट करना है, परचेज अकाउंट करना है और सेल्स अकाउंट करना है और कैपिटल अकाउंट करना है। बाकी कुछ करना है क्या आपको? नहीं करना है, खाली आपको इतना ही करना है, सिंपल है। अब जब भी आप लेजर बनाएंगे, आपको एग्जाम में अगर पूछा गया कि लेजर आपको ऐसा बनाना है, ऐसा क्वेश्चन तो आपको आएगा नहीं, बट आया तो ठीक है। तो अगर पूछा गया कि आपको लेजर बनाना है, आपको लेजर प्रिपेयर करना है, तो आपको वर्किंग नोट आप सेकंड पेज पे जनरल बना लो। जनरल बनाने से आपका क्या हेल्प होगा, आप लेजर फटाफट एंट्री कर सकते हो, लेजर में एंट्री फटाफट कर सकते हो जनरल को देख के। भले ही जनरल का आपको मार्क्स ना मिले, बट आपको करने के लिए बहुत ईजी हो जाएगा, अंडरस्टैंड। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन हमारे दिया है 2019 August first started business with a bank balance of 40,000। अगर बिजनेस स्टार्ट कर रहा है तो सबसे पहले बिजनेस में क्या आएगा, सबसे पहले बिजनेस में क्या आएगा, देखिए कैश आएगा, कैश अकाउंट डेबिट। कहां से आएगा? अरे पार्टनर्स का कैपिटल आएगा, पार्टनर्स का पैसा आएगा टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। कितना लाया मैंने? 40,000। यहाँ पे कितना आएगा? 40,000। ओके, 40,000 हो गया आपका। हेलो, चलिए 40,000। अभी कैश अकाउंट कहाँ है, कैश अकाउंट कहाँ है, डेबिट साइड में है। आपको क्या क्या बोला है कि कैश अकाउंट बनाना है, bank account, purchase account, sales account and the capital account. ये आपको सिर्फ लेजर के पांच ही अकाउंट आपको बनाना है। तो सिंपल पहला क्या दिया है, कैश अकाउंट डेबिट कितना है 40,000 और क्रेडिट पे क्या है टू कैपिटल अकाउंट। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, कैश अकाउंट में आएंगे। जैसे in the ledger of Madan Lal, debit date particulars JF amount, date particulars JF amount credit side, मतलब डेबिट साइड में भी सेम और क्रेडिट साइड में भी सेम। और फिर क्या बोला है, कैश अकाउंट बोला गया है। अब कैश अकाउंट के डेबिट साइड है तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड आना है क्या, 2019, डेट क्या है देखिए अगस्त 1, तो 1 AG अगस्त 1। अभी डेबिट साइड में है कैश, देखिए कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, कितना है 40,000 डेबिट है। तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिखना है आपको। अब कैश के अकाउंट में कैश का नाम यूज कर सकते हैं नहीं, तो उसके अपोजिट में क्या है, कैपिटल है, तो यहाँ पे यूज करेंगे टू कैपिटल अकाउंट, कितना 40,000। हो गया, समझ में आया। अब कैपिटल अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, कितना है 40,000 क्रेडिट है कैपिटल अकाउंट। तो कैपिटल अकाउंट में आना है आपको, कैपिटल अकाउंट में आ गया मैं, कैपिटल अकाउंट में सेम है वही सब। अब क्रेडिट साइड में है तो यहाँ पे करना पड़ेगा, डेट कितना है अगस्त 1, ठीक है। अब क्या है, अब क्रेडिट साइड में है, आप कैपिटल अकाउंट में कैपिटल का नाम यूज कर सकते हैं क्या नहीं, तो अपोजिट का नाम यूज करेंगे, तो अपोजिट में किसका नाम है, कैश का नाम है, तो क्या आएगा बाय। क्रेडिट साइड ऑलवेज आपको बाय यूज करना है, तो बाय कैश अकाउंट कितना है 40,000, तो आ गया 40,000। यहाँ तक समझ गया आपको, फर्स्ट का समझ गया। फिर क्या बोला है देखिए, purchase goods from Asim worth rupees 15,000 less 10% trade discount. मैंने आपको बोला है कि जब भी आप जनरल प्रिपेयर करते हैं तो आपको एक्चुअल अमाउंट लिखना है, जो आप अमाउंट दे रहे हैं। अभी अमाउंट 15,000 का था, बट आपको क्या मिल रहा है 10% ट्रेड डिस्काउंट मिल रहा है। तो 15,000 का अगर 10% का लेंगे तो कितना आएगा 1,500। तो 1,500 15,000 में से 1,500 को लेस कर दीजिए ट्रेड डिस्काउंट को, तो कितना आएगा 13,500। तो एक्चुअली में आप कितना अमाउंट पे कर रहे हैं, एक्चुअली में आप 13,500 रुपये क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं। ओके, 13,000 आप क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं। हाँ, 13,500 क्या कर रहे हैं आप, पे कर रहे हैं। ओके, अब 13,500 रुपये आप पे कर रहे हो। परचेज अकाउंट क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है, ठीक है। आप कुछ भी सामान परचेज करो तो आपका पैसा आएगा कि जाएगा, अरे जाएगा। बट यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला कि आप कैश में नहीं कर रहे हो, आपके पास सामने वाले का नाम दिया असीम। अब असीम का नाम दिया तो मतलब क्या, आप उधारी में सामान बेच रहे हो, उधारी में सामान खरीद रहे हो, तो क्या हो जाएगा देखिए, इसका क्या बन जाएगा, इसको मैं रफ कर दूं पहले। चलिए क्या बनेगा, परचेज, एक सेकंड, चलिए यहां से करके दिखाता हूं क्या बनेगा इसका एंट्री। परचेज क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है, तो परचेज अकाउंट डेबिट। अब कैश में लिया नहीं, क्रेडिट पे लिया है, तो सामने वाले का नाम आएगा टू असीम अकाउंट क्रेडिट, ठीक है। 15,000 का सामान था, बट क्या मिला, 10% ट्रेड डिस्काउंट मिला, तो हमने सामने लोगों को कितना पे किया, 13,500 रुपया पे किया। हमारे पास से कितना जाएगा, 13,500 रुपया। आप क्रेडिट में क्यों लिखा आसिम का नाम, because यहाँ पे कैश में नहीं बोला गया, यहाँ पे आसिम का नाम बोला गया, मतलब आपने क्रेडिट पे सामान लिया है, और जब भी आप क्रेडिट पे सामान लेते हैं तो आपको सामने वाले का नाम लिखना है, ठीक है। इन the cash में आप नहीं ले रहे हो तो कैश आपको रिकॉर्ड करना है क्या, नहीं रिकॉर्ड करना है, किसका, आसिम का नाम रिकॉर्ड करना है, सिंपल है। अब यहाँ पे क्या हुआ, परचेज अकाउंट डेबिट हो गया है और आसिम अकाउंट क्रेडिट हो गया है। तो हमको क्वेश्चन में बोला गया कि परचेज अकाउंट आपको लेजर का बनाना है, मगर आसिम अकाउंट बनाना है क्या, नहीं बनाना है। तो आसिम अकाउंट में रिकॉर्ड करेंगे क्या हम लोग, नहीं करेंगे। तो परचेज अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो हमारे लेजर में आ जाओ, लेजर में हम लोग आ गए, परचेज अकाउंट में आ गए। अब परचेज अकाउंट डेबिट है, ठीक है। डेट कितना है देखिए, 2 Feb 2। अब परचेज अकाउंट डेबिट है तो डेबिट उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अब सिंपल सी बात है भाई, परचेज अकाउंट में हम लोग परचेज का नाम यूज कर सकते हैं क्या, नहीं, तो सामने वाले का नाम यूज करेंगे। तो अपोजिट में नाम किसका है, आसिम का नाम है, तो यूज करेंगे टू आसिम अकाउंट। कितना आपने रियलिटी में पे किया है, 13,500 रुपये आपने क्या किया है, पे किया है। ओके, समझ में आया, ठीक है। थर्ड क्या बोला है देखिए, sold goods to Arun for 8,000 in cash. अब यहाँ पे क्या बोला कि आपने पैसा कैश में पे किया है, सोल्ड गुड्स मतलब आपने सामान बेचा है। मैंने आपको ऑलवेज बता दिया कि परचेज क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है, तो सेल्स क्या होगा, ऑलवेज क्रेडिट होगा। आपको आंख बंद करके सेल्स को क्या करना है, क्रेडिट कर देना है, सिंपल है। अब यहाँ पे पैसा कैश में आ रहा है तो नाम से कोई लेना देना है क्या, अरुण के नाम से कोई लेना देना ही नहीं, क्योंकि हमें पैसा कैश में मिल रहा है। तो मेरे पास क्या आएगा, सिंपल सी बात है ना भाई, कैश आएगा, तो कैश अकाउंट क्या होएगा, मेरे पास से डेबिट हो जाएगा। टू कहाँ से आएगा, सेल्स अकाउंट से। क्या मैंने क्या किया है, सेल्स किया है। कितने का किया है बच्चों, 8,000 का। तो दोनों तरफ कितना आएगा, 8,000 आ जाएगा। ओके, अभी कैश अकाउंट यहाँ पे क्या है, डेबिट है। कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो कैश अकाउंट में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो चलो कैश अकाउंट में आ गया, डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट कितना है, 3 फेब। डेट कितना है, 3 फेब, बरोबर 3 फेब है, हाँ। अब कैश अकाउंट में हम लोग कैश का नाम यूज कर सकते हैं क्या, नहीं, तो अपोजिट पर नाम किसका है, सेल्स का है, तो यूज करना है टू सेल्स।
To sales account कितना था, 8000, तो मैंने लिख दिया 8000, ठीक है। अब सेल्स यहाँ पे क्या है, क्रेडिट साइड में है, टू सेल्स है, तो सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में क्या करना पड़ेगा, आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट डाल दीजिए 3 फेब। अब सेल्स अकाउंट में सेल्स का नाम आप यूज कर सकते हैं क्या, नहीं, तो सामने वाले का नाम क्या है, कैश, अपोजिट में नाम क्या है, कैश। अब क्रेडिट साइड पर लिख रहे हो तो आपको क्या यूज करना है, क्या बाय यूज करना है, तो बाय कैश कितना है, बाय कैश अकाउंट कितना है बच्चों, 8000, तो मैंने लिख दिया 8000, सिंपल था। चलिए फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, paid rent 3000 and electricity bill 500। आप सपोज आप in the future in the business में आप कभी भी कुछ भी पे करोगे तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा जाएगा, क्योंकि आप पे कर रहे हो, आप किसी सामान का बिल भर रहे हो, किसी चीज का बिल भर रहे हो, किसी भी प्रोडक्ट का बिल भर रहे हो, तो आपका पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है, पैसा जाएगा। अब पैसा किसके लिए जा रहा है, या तो रेंट के लिए जा रहा है और इलेक्ट्रिसिटी बिल के लिए जा रहा है। तो इसका जनरल क्या होएगा देखिए, अभी आपके पास से पैसा जा रहा है तो क्रेडिट क्या हो जाएगा, टू कैश अकाउंट। आपके पास से पैसा जा रहा है, बिल भर रहे हो, अब किसके लिए जा रहा है भाई, सिंपल सी बात है, एक रेंट के लिए जा रहा है, तो रेंट अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, और क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी के लिए जा रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, डेबिट, ठीक है, बरोबर। तो कितना है, 3000 और 500, तो 3000 और 500 रेंट के लिए जा रहा है 3000, इलेक्ट्रिसिटी के लिए जा रहा है 500, टोटल कैश कितना जाएगा, 3500 रुपए कैश टोटल मेरे पास से जाएगा। सिंपल है। चलिए अब रेंट और इलेक्ट्रिसिटी आपको बनाने बोला है क्या लेजर में? नहीं बोला है, आपको सिर्फ कैश अकाउंट बोला है। तो कैश अकाउंट हमने लेजर का बनाया है, तो कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट साइड में है, तो कैश अकाउंट में आ गया क्रेडिट साइड में। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज कर सकते हैं क्या? नहीं, तो सामने वाले का नाम क्या है, डेट का भी क्या है 4 फेब, क्या लिखेंगे, बाय, किसके लिए पैसा गया है, कैश में गया है, कितना गया है, 3500 गया है। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज नहीं कर सकते, तो उसके अपोजिट में कितना नाम है, डेबिट में दो है ना, एक रेंट के लिए गया है, एक इलेक्ट्रिसिटी के लिए गया है, तो दोनों का नाम आएगा टू इलेक्ट्रिसिटी बाय इलेक्ट्रिसिटी कितना है 500, बाय रेंट कितना है 3000, बरोबर। और इलेक्ट्रिसिटी और रेंट का आपको अकाउंट बनाना है क्या नहीं, तो इसका रिकॉर्ड करना है क्या नहीं रिकॉर्ड करना है, सिंपल है, खत्म हो गया ये भी। फिर 5 का देखते हैं, 5 क्या बोलता है, Purchase 100 shares of Perfect Technologies for rupees 55 per share and paid brokerage rupees 250 by transfer through net banking। अरे सिंपल सी बात है, आप फ्लिपकार्ट से सामान मंगाते रहेंगे तो फ्लिपकार्ट पे आपको दिया रहेगा कि भाई एक प्रोडक्ट का दाम 5000 है, तो आपने क्या बोला, ठीक है 5000, बट उसके ऊपर क्या होता है आपका डिलीवरी चार्ज भी ऐड होता है। तो डिलीवरी चार्ज अगर आपने 100 रुपया पकड़ा तो कितना हो गया, 5100 रुपया हो गया। तो जो प्रोडक्ट का कीमत 5000 था उस प्रोडक्ट की कीमत कितनी हो गई, 5100 रुपया हो गई है। मतलब क्या 100 रुपया डिलीवरी चार्ज भी क्या हो गया उसमें ऐड हो गया। तो आपको टोटली कितना कॉस्ट पे करना है, सिंपल सी बात है ना, 5100 रुपीज आपको क्या करना है, पे करना है, सिंपल है। तो इसी तरीके से ये क्या आपने क्या किया, परचेस किया, क्या परचेस किया, 100 शेयर परचेस किया, 55 पर शेयर का दाम है, तो कितना हो गया, 100 इंटू 55 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 5500। परफेक्ट है, 5 1 5, ठीक है, 5500 रुपये आपका ये हो गया, बरोबर। अब सिंपल सी बात है, आपका 5500 का शेयर हुआ, बट उसमें क्या बोला गया है, बोला गया है कि ब्रोकरेज आप 250 रुपये यूज कर रहे हो, मतलब कितना हो जाएगा, 5500 में 250 रुपये ब्रोकरेज का भी यूज हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 5750 रुपये, ठीक है। और आप पैसा कैसे पे कर रहे हो, आप नेट बैंकिंग कर रहे हो, नेट बैंकिंग कर रहे हो, तो आपका पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा जाएगा। अगर आप कुछ परचेस करते हो, आप सपोज फ्लिपकार्ट से एक मोबाइल परचेस करते हो, तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे भाई दोगे पैसा तभी ना आपको मोबाइल मिलेगा। तो यहाँ भी क्या हो रहा है, आपने 100 शेयर परचेस किया जिसकी कीमत, एक शेयर की कीमत थी 55 रुपीज और प्लस उसके ऊपर 250 रुपये क्या था, ब्रोकरेज चार्ज लगाया था। तो टोटल मेरे पास से कितना अमाउंट गया, 5750 रुपये टोटल मेरे अकाउंट से गया, सिंपल। तो इसका जनरल एंट्री क्या होएगा, देखिए आप परचेस कर रहे हो, क्या कर रहे हो, शेयर परचेस कर रहे हो, तो शेयर अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। और ठीक है, अभी आपके पास से क्या जा रहा है, पैसा जा रहा है, बट कैसा, बैंक से जा रहा है, तो क्या आएगा, बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, टू बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। शेयर के लिए कितना जा रहा है, 5750, तो बैंक से भी कितना जाएगा, 5750, सिंपल है। अब शेयर अकाउंट आपको बनाने बोला है क्या, नहीं बनाने बोला है लेजर में, तो शेयर अकाउंट का रिकॉर्ड होगा क्या, नहीं होगा। तो क्या आएगा, टू बैंक अकाउंट कहाँ है, क्रेडिट में है, टू बैंक अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना है। तो सिंपल सी बात है, ट्रांजेक्शन का डेट कितना है देखिए, डेट है 5, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा पहले फैब 5, ठीक है। अब इससे बैंक अकाउंट क्या था, क्रेडिट में था, बैंक अकाउंट से पैसा गया था, तो क्रेडिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना है। अब सिंपल सी बात है भाई, बैंक अकाउंट में बैंक का नाम आप यूज कर सकते हो क्या नहीं, तो क्या यूज करोगे, अपोजिट का नाम यूज करोगे, तो बाय लिखोगे। क्रेडिट पे ऑलवेज क्या होता है, बाय यूज होता है, तो बाय शेयर अकाउंट कितना है भैया, 5750। कितना गया मेरे पास से, 5750 गया है, सिंपल है। चलिए 5 भी हो गया। फिर 6 क्या बोलता है देखिए, withdrawal of goods for personal use 500। अगर आपने विड्रॉ किया है, कितना विड्रॉ किया है देखिए, 500 रुपये किया है, तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? सिंपल सी बात है ना, अगर आप कुछ भी सामान विड्रॉ करते हो तो क्या होएगा, बिजनेस से क्या जाएगा, गुड्स जाएगा कि आएगा? भाई गुड्स जाएगा, तो इसका एंट्रीज क्या होएगा, पर्सनल यूज क्या होता है, ऑलवेज ड्रॉइंग होता है, तो ड्रॉइंग अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, और क्रेडिट में क्या होएगा, to goods withdraw for personal use. समझ में आ रहा है मैंने क्या बोला कि ड्राइंग अकाउंट क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, और क्या हो रहा है, टू गुड, क्या हो रहा है, to goods withdraw for personal use, मतलब क्या हो रहा है, गुड यूज कर रहा है अपने पर्सनल यूज के लिए। तो कितने का गुड यूज कर रहा है यहाँ पे देखो, यहाँ पे गुड्स कितने का यूज हो रहा है, 500 का गुड क्या हो रहा है यहाँ पे यूज हो रहा है। तो क्या आएगा, डेबिट में कितना आएगा 500, क्रेडिट में भी कितना आएगा 500 आएगा। अभी आपको ड्राइंग अकाउंट आप बनाने बोला है क्या, ड्राइंग अकाउंट आपको यहाँ पे बनाने के लिए बोला गया है क्या, नहीं बोला गया है। तो आप क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, इसको कैंसिल कर दूंगा, सिंपल है। फिर क्या बोला है 7 में क्या बोला है, sold goods for cash 5000 less 10% cash discount. अभी आपने यहाँ पे गुड्स को क्या किया, सोल्ड किया है, तो सेल्स क्या होता है, ऑलवेज आपके लिए क्रेडिट होता है। तो सिंपल है, इसका जनरल एंट्री क्या होएगा देखिए, टू सेल्स अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट, ठीक है। अभी आप क्या क्या गुड्स बेच रहे हैं देखिए, आपने क्या किया 5000 का क्या क्या गुड्स बेचा है। सिंपल सी बात है, अगर आप कोई सामान बेच रहे हो, आप कुछ भी प्रोडक्ट, आपके पास क्या आएगा, पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा आएगा। अगर मैं ये पेन आपको सेल करूंगा तो आप मुझे क्या देंगे भाई, पैसा देंगे। तो पैसा मेरे पास आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है, आएगा पैसा। तो पैसा आएगा तो क्या आएगा, कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा।
कैश अकाउंट क्या हो जाएगा मेरे लिए, डेबिट हो जाएगा। तो कैश में कितना पैसा आएगा मेरे पास, सिंपल सी बात है, यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है कि 5000 है, बट क्या 10% आपने डिस्काउंट दिया, मतलब मैंने ये पेन आपको कितने का बेचा, 10 रुपीज का सेल किया। तो मैं क्या बोलूंगा, चलो आप मेरे फ्रेंड हो, मैं आपको क्या करूंगा, इसके ऊपर 50% आपको डिस्काउंट दे दूंगा। तो आप जो पेन ये 10 रुपीज की थी, तो आप मुझे कितना पैसा, पूरा 10 रुपीज दोगे नहीं, क्या करोगे, 50% डिस्काउंट काट के दोगे। तो मतलब 50% अगर आपने काट दिया तो कितना हो गया, 5 रुपया। तो आप मुझे कितना दोगे, 5 रुपया दोगे। तो मेरे पास कितना पैसा आ रहा है, सिंपल सी बात है ना भाई, 5 रुपया आ रहा है। बाकी 5 रुपया कहाँ जा रहा है, बाकी तो 5 मैंने आपको डिस्काउंट दे दिया। तो सिंपल यहाँ भी ऐसे हुआ है। क्या बोला गया क्वेश्चन में देखिए कि आपने गुड्स बेचा है 5000 का, बट आपने 10% क्या दिया, डिस्काउंट दिया है। तो 5000 पर अगर आप 10% डिस्काउंट निकालेंगे तो कितना आएगा, सिंपल सी बात है, ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, कितना हो गया, 500 रुपया। तो सिंपल सी बात है, आपको कैश मिलने वाला था 500, 5000 रुपया, बट कितना मिला अभी आपको, 4500 मिला। Because क्यों मिला, क्योंकि आपने 500 रुपया क्या कर दिया, डिस्काउंट दे दिया। तो कैश में कितना पैसा आया हमारे पास, 4500। और क्या हुआ, डिस्काउंट, डिस्काउंट हमने दे दिया था ना, discount account debit, cash account debit. तो डिस्काउंट हमने कितना दिया, 500 रुपया। तो टोटल सेल्स कितना किया हम लोग ने, 5000 का सेल्स किया था, बट हमको मिला कितना, 4500 कैश में मिला और 500 रुपया क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे कैश अकाउंट डेबिट है, कितना है, 4500 रुपया। तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में इसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। डेट कितना है देखिए, 6, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा 6 6। ठीक है, कैश अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना है। अब सिंपल सी बात है भाई, कैश अकाउंट में कैश का नाम हम लोग यूज कर सकते हैं क्या नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, सामने वाले का नाम यूज करेंगे। तो क्या है, सेल्स है। सिंपल सी बात है, कैश अकाउंट यहाँ पे क्या है, डेबिट है 4500 से, और डिस्काउंट अकाउंट कितना है आपका, 500 रुपया है। सिंपल। अब यहाँ पे टू सेल्स, अभी सामने वाले का नाम कितना है, टू सेल्स अकाउंट कितना है, 5000 है। तो कैश अकाउंट में क्या होएगा, इन the ledger. चलिए तो यूज करेंगे, आप लोग क्या यूज करेंगे यहाँ पे, टू सेल्स अकाउंट कितना, टू सेल्स अकाउंट कितना, 5000 रुपए, कितना, 5000 रुपए। ठीक है, सिंपल। अब क्या बोला गया है देखिए, डिस्काउंट अकाउंट 500 और सेल्स अकाउंट 500। अभी सेल्स अकाउंट यहाँ पे क्या है, क्रेडिट है, सेल्स अकाउंट क्या है, क्रेडिट है। तो सेल्स अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो सेल्स अकाउंट में आ गया मैं क्रेडिट साइड में 6 डेट डालेंगे 6 फेब। अब सेल्स अकाउंट में सेल्स का नाम यूज होगा क्या नहीं, तो इसका नाम यूज होगा अपोजिट का नाम। तो पहले क्या है, बाय, बाय में क्या है, कैश अकाउंट कितना, 4500 रुपया, और क्या है डेबिट, और है बाय डिस्काउंट, बाय डिस्काउंट कितना है, 500 रुपया है। हो गया, सिंपल था, खत्म हो गया। चलिए फिर क्या बोला है देखिए 8 डिपॉजिटेड, एक मिनट डेट 7 तारीख था, 7 डाल दो, ठीक है, डेट आएगा 7, ठीक है, तो 7 डाल दो। सेल्स में भी आप 7 डेट डाल दो, हो गया। चलो अभी 8 क्या बोला, 8 तारीख को क्या बोला, deposited cash into bank rupees 2000। अगर आप बैंक में पैसा डिपॉजिट करते हो तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा जाएगा, क्योंकि आप डिपॉजिट कर रहे हो तो पैसा कहाँ जाएगा, बैंक में जाएगा। तो इसका जनरल एंट्री क्या होएगा देखिए, bank account debit to cash account. आपके पास से क्या जाएगा, पैसा जाएगा ना भाई, कितना जाएगा देखिए 2000 है तो 2000 डेबिट होगा, तो 2000 क्या होगा, क्रेडिट भी हो जाएगा आपके पास से। यहाँ बैंक अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो चलो बैंक अकाउंट में आ गया, क्या है 8 फेब, फेब 8। तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना है, तो आप लोग बैंक अकाउंट में बैंक का नाम यूज कर सकते हो क्या? नहीं, तो किसका नाम यूज करोगे, अपोजिट में क्या है, कैश का नाम है, तो कैश का नाम यूज करोगे। तो चलो टू कैश अकाउंट कितना था 2000, तो मैंने लिख दिया 2000, सिंपल है। चलिए अब कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में आप लोग कैश अकाउंट का कैश अकाउंट में नाम यूज कर सकते हो क्या? नहीं, तो अपोजिट का नाम आपको यूज करना है। तो अपोजिट का नाम क्या है, बाय, क्या नाम है देखिए, बैंक, बाय बैंक अकाउंट कितना है 2000 है, सिंपल है। चलिए डेट डाल दूं मैं 9 फेब। चलो उसके बाद क्या बोला गया है देखिए, क्या बोला गया है 9 में, क्या बोला है देखिए, paid rupees 3000 from daughters tuition fee by debit card. अगर आप बिजनेस कर रहे हो, अब मैं बिजनेस कर रहा हूँ, अगर मैं मेरे फैमिली का खर्चा उठाऊं, मेरे फैमिली का राशन भराऊं, मेरे फैमिली का बिल पे करूं, मेरे घर का इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करूं, या मेरे गाड़ी में पेट्रोल डालूं, तो सब मेरे लिए क्या है, पर्सनल यूज है, उससे बिजनेस का कोई लेना देना है क्या? नहीं, मतलब मेरा क्या पर्सनल यूज है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है कि क्या आपने 3000 पे किया है, क्या पे किया है, डॉटर्स का फीस, मतलब अपने लड़के का फीस, डॉटर्स का मतलब अपने बच्चों का फीस आपने क्या किया है, पे किया है, ठीक है। तो पे किया तो क्या हो गया, ड्रॉइंग हो गया, मतलब पर्सनल यूज है। तो क्या होएगा, आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे जाएगा, कहाँ से जाएगा देखिए डेबिट कार्ड से, मतलब बैंक से पैसा जाएगा। तो किसके लिए जाएगा, ड्रॉइंग के लिए जाएगा। तो इसका क्या हो जाएगा आपका, जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, drawing account debit to bank account. पैसा कहाँ से जा रहा है, बैंक अकाउंट से जा रहा है बच्चों, बरोबर। कितना जा रहा है, 3000 जा रहा है ड्राइंग। बैंक से कितना कटेगा, 3000 कटेगा, सिंपल है। देखिए समझ में आया किस तरीके से मैंने किया। अभी सिंपल सी बात है, अगर आपका पैसा आपके बैंक से जा रहा है, ड्राइंग अकाउंट आपने बनाया नहीं है, आपको लेजर का ड्राइंग अकाउंट बनाने बोला ही नहीं है, तो आप इसका रिकॉर्ड कहाँ करोगे भाई, नहीं करोगे तो इसको कट कर दो। अब बैंक अकाउंट क्या है, क्रेडिट में है, तो बैंक अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो बैंक अकाउंट के क्रेडिट में आ गया। डेट कितना है देखिए, डेट है 9, चलो 9 फेब। अब बैंक अकाउंट में बैंक का नाम आप यूज कर सकते हो नहीं, तो सामने वाले का नाम यूज करोगे तो अपोजिट में नाम किसका है, ड्राइंग का नाम है, तो लिखना है बाय ड्राइंग अकाउंट, कितना है 3000, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे 3000। समझ गया आपको, यहाँ तक समझ गया। चलिए फिर 10 क्या बोला है देखिए, purchase a table for 2000। आप कुछ भी सामान परचेज करोगे तो पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा जाएगा। अब क्या परचेज कर रहे हो आप लोग, टेबल परचेज कर रहे हो, तो यहाँ पे एंट्री क्या हो जाएगा, टेबल अकाउंट डेबिट टू। अब भाई परचेस करोगे तो पैसा जाएगा आपके पास से, तो कितना जाएगा देखिए 2000, तो यहाँ पे भी कितना आएगा 2000, यहाँ पे भी कितना आएगा 2000। अब टेबल अकाउंट आपने बनाया है क्या, नहीं बनाया है, तो टेबल अकाउंट में रिकॉर्ड करोगे नहीं करोगे, तो इसको काट दो। फिर कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट क्या आएगा 10 फेब, क्या लिखेंगे बाय, कैश में कैश का नाम यूज कर सकते हो नहीं, तो आप पोस्ट में नाम किसका है, टेबल का, तो टेबल नाम यूज करोगे तो कितना अमाउंट है 2000, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 2000। ओके, यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है? ओके चलिए फिर 19 क्या बोला गया देखिए, रिसीव 1500 1500 by selling the scrap. अगर आप सिंपल सी बात है, आप कुछ भी सेल करोगे, स्क्रैप किसको बोलते हैं, जो बड़े बड़े कंपनीज होते हैं, तो कंपनीज के अंदर जो भंगार निकलता है उसको क्या बोलते हैं, स्क्रैप बोलते हैं, ठीक है। तो अब स्क्रैप आप बेचोगे तो क्या मिलेगा आपको, पैसा मिलेगा ना, तो इसका जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, इसका जनरल एंट्री क्या हो जाएगा देखिए, चलिए जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, कैश आपके पास से क्या आएगा, कैश आ जाएगा, कैश अकाउंट डेबिट। अब कहाँ से आएगा, स्क्रैप अकाउंट से आएगा। कहाँ से आएगा, स्क्रैप अकाउंट से आ जाएगा। तो कितना आएगा, 1500। सिंपल है, 1500 ही है ना, देखिए 1500 है, ठीक है। अब सिंपल चीज है, बात है, कैश कितना है 1500, कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में आ जाओ, कैश अकाउंट के डेबिट साइड में आ गया। अब उसमें उसका नाम आप यूज कर सकते हो क्या, नहीं यूज कर सकते। 10 तारीख, 10 डेट है ना, डेट 10 नहीं है, 19 है, तो यहाँ पे 19 कर दूं, चलो ठीक है। अब कैश अकाउंट क्या है, यहाँ पे डेबिट है, कैश अकाउंट क्या है, डेबिट, कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है। अब कैश अकाउंट के डेबिट में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अब डेबिट में कैश अकाउंट के कैश यूज करेंगे नहीं, सामने वाले का नाम यूज करेंगे, तो क्या है, टू स्क्रैप अकाउंट कितना है, 1500 है। बाकी हम लोग स्क्रैप बना रहे हैं क्या, नहीं बना रहे, तो स्क्रैप अकाउंट में रिकॉर्ड करेंगे क्या, नहीं करेंगे। चलो अब स्क्रैप अकाउंट बन रहा है क्या, नहीं बन रहा है, इसको रिकॉर्ड करेंगे नहीं करेंगे, इसको काट दिया मैंने, सिंपल है। चलिए फिर क्वेश्चन में आ जाओ। फिर क्या बोला है, paid cash into bank in excess of 2000। मतलब क्या बोला है कि आपके पास कितना कैश पड़ा हुआ है, आपके पास कितना कैश पड़ा हुआ है। मतलब बोला मेरा एक दुकान है और मेरे दुकान में सपोज बहुत सारा कैश पड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में ये बोला गया है कि आपके दुकान में बहुत सारा कैश पड़ा है, तो आप क्या करो, 2000 रुपया कैश रख लो और बाकी जो कैश बचा वो क्या करो, बैंक में ट्रांसफर कर दो, मतलब बैंक में जमा कर दो। समझ गया। जैसे कि मेरा एक शॉप है, मेरे शॉप पे बहुत सारा कैश पड़ा हुआ है, ठीक है। तो मैं क्या सोच रहा हूँ कि भाई इतना कैश पड़ा हुआ है, क्या करूँ, 2000 रुपये मैं रख लूँ अपने पास कैश में और बाकी जितना पैसा है सब क्या करूँ, बैंक में ट्रांसफर कर दूँ। तो क्वेश्चन भी यही बोला गया कि आप जितना पैसा कैश है आपके पास पड़ा है उसमें 2000 रुपये रखो, बाकी क्या करो, बैंक में ट्रांसफर कर दो। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको, बैंक कैश अकाउंट टैली करना पड़ेगा। तो मेरे पास कैश अकाउंट दिया हुआ है, तो टैली करेंगे। चलो ये टैली करते हुए आपको हाथ में पेंसिल लेना है, आपको पेंसिल यूज करना है, ठीक है। तो कितना है, पहले क्रेडिट का अपन टैली करेंगे तो कितना है, 2 + 2 4, 4 + 3 कितना हो गया 7, 7 + 5 कितना हो गया 7500। तो मैंने ऊपर लिख दिया 7500, सिंपल है। उसके बाद क्या गया देखिए, सामने वाला का कितना करना है, 40,000 क्या है कैपिटल, 8,000 क्या है 48,000, 48,000 प्लस फिर क्या है देखिए 5,000 5,000 प्लस फिर कितना है 1,500 1,500, कितना आ गया 54,500। तो मैंने ऊपर लिख दिया 54,500। अभी सिंपल सी बात है, 54,500 में से 54,500 54,500 माइनस कितना करेंगे आप लोग 7,500 7,500, तो कितना बच गया आपका 47,000 बच गया। कितना बच गया 47,000 बच गया है। अब जो 47,000 आपका बचा है, जो आपका 47,000 आपके पास बचा है, उसमें से क्या करना है, आपको बोला गया कि आप 2,000 रुपए क्या करो अपने पास रख लो और बाकी का क्या करो आप लोग बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दो। ओके चलो, तो सिंपल है, क्या करना है आपको यहाँ पे बड़ा अमाउंट कौन सा है 54,000 है, तो दोनों तरफ क्या लिखना है 54,500। इधर भी कितना लिखना है आपको 54,500। सिंपल है। अभी क्या करना है आपको बैंक में ट्रांसफर करना है, कितना करना है 45,000 करना है ना, क्योंकि आपका कितना हो रहा है 54,500 टोटल टैली हो रहा है, 7,500 रुपये आपने निकाल दिया, कितना बचा 47,000 बचा। इसमें से आपने 2,000 क्या कर दिया कैश में पैसा रख लिया, माइनस 2,000, तो कितना बचेगा 45,000 बचेगा। अब ये 45,000 आपको क्या करना है बैंक में ट्रांसफर करना है, तो पैसा आएगा कि जाएगा? अरे सिंपल सी बात है ना, पैसा जाएगा, तो चलो कैश जाएगा। तो इसका जनरल एंट्री क्या होगा देखो, इसका जनरल एंट्री क्या आएगा, आपके पास से पैसा जाएगा तो किसके पास जाएगा बैंक के पास जाएगा, तो bank account debit to cash account, क्या हो जाएगा bank account debit to cash account, simple. तो चलो कितना जाएगा बैंक अकाउंट में 45,000 जाएगा। कैश कितना जाएगा आपके पास से 45,000 जाएगा, सिंपल। अभी बैंक अकाउंट में कितना जा रहा है 45,000, तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में उसको रिकॉर्ड करना है आपको। चलो डेबिट साइड में आ गया। डेट कितना है, डेट देख लीजिए आप लोग 27 है, तो लिखेंगे 27, ठीक है। कितना जा रहा है आपके पास से बैंक से पैसा 45 जा रहा है। अब बैंक अकाउंट में आप लोग बैंक का नाम यूज करेंगे क्या नहीं, तो किसका नाम यूज करेंगे सामने वाले अपोजिट का, तो क्या आएगा टू कैश, कैश में जा रहा है, कैश अकाउंट कितना जा रहा है 45,000 जा रहा है, सिंपल है। चलिए उसके बाद क्या करना है देखिए, अब कैश अकाउंट क्या है, यहाँ पे क्रेडिट में है, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना है। आप कैश अकाउंट में आप लोग कैश का नाम यूज कर सकते हो नहीं, तो अपोजिट का नाम यूज करना है। डेट कितना है 27, तो लिखा मैं 27, ठीक है। अब कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड पे आपको उसका नाम यूज कर सकते हो नहीं, तो क्या नाम यूज करोगे, बाय बैंक। अपोजिट का नाम क्या है, बाय बैंक अकाउंट। कितना हो गया, 45,000 रुपए हो गए। सिंपल है। चलो अब टैली करो इसको। चलो 500 प्लस कितना है 3000, 3000 प्लस फिर कितना है 2000, लिखेंगे 2000 प्लस फिर कितना है 2000, फिर कितना है 45,000, कितना है 45,000, कितना आ गया 5250, ठीक है। तो यहां पर लिखना है आपको 5250, ठीक है, 00, ओके। फिर किसे टैली करेंगे आप लोग, किसे अगर टैली करेंगे तो पहले कितना है 40,000 प्लस कितना है 8,000 प्लस फिर कितना है 5,000, फिर कितना है 1,500, कितना हो गया 5,000 5450। तो बड़ा अमाउंट कौन सा है, सिंपल सी बात है, बड़ा वाला अमाउंट यही है, तो लिखना है 54500, ठीक है, 54,500। तो दोनों तरफ कौन सा अमाउंट आएगा, सिंपल सी बात है ना, 54,500 आएगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 54,500, ठीक है, सिंपल। अब 54,500 में कितना कम पड़ रहा है, 2,000 कम पड़ रहा है ना, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन। कितना करेंगे आप लोग, को नीचे कर लूं, कितना करेंगे 2000 हो गया। टैली करेंगे तो कितना आ जाएगा 54,500 आ जाएगा। सिंपल टैली हो गया दोनों। अभी जो 2000 आपने डाला है ये कभी डालेंगे आप लोग, ये डालेंगे आप लोग 31 अगस्त को डालेंगे, ठीक है, 31 अगस्त को डालेंगे, ठीक है, अगस्त है बरोबर, 31 आप क्या करेंगे अगस्त को डाल देंगे। अब जो आपने यहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन किया है वो क्या हो जाएगा, 1 अगस्त सितंबर, 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, ब्रॉड डाउन हो जाएगा। तो क्या बोलेंगे, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, कितना ब्रॉड डाउन करेंगे 2000, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 2000, खत्म हो गया कैश अकाउंट। चलो अब फिर टैली करेंगे बैंक अकाउंट का, तो कितना है देखिए, 5750 प्लस करेंगे कितना है 3000, तो 3000 कितना आ गया 8750, तो मैंने ऊपर लिख दिया 8750, सिंपल है। चलो फिर यहाँ का टैली करेंगे आप लोग, कितना है 4500 प्लस 2000 कितना हो गया 6500, बरोबर, सॉरी यहाँ 45,000 है, 45,000 प्लस कितना है 2000, कितना हो गया 47,000। तो बड़ा कौन सा है, 47,000 बड़ा है कि 8750 बड़ा है? सिंपल सी बात है ना, 47,000 बड़ा है। तो क्या लिखेंगे आप लोग दोनों तरफ 47,000 47,000, इधर भी कितना लिखेंगे आप लोग 47,000। अब 47,000 में से क्या लेस करेंगे आप लोग, 8750 क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। तो 47,000 माइनस कितना है 8750, 8750 कितना कम पड़ रहा है 38250, तो क्या बोलेंगे बाय बैलेंस कैरी डाउन, कितना कर रहे हो 38,250। अब ये कभी करोगे आप लोग, ये 9 अगस्त को हो रहा है बरोबर, 9 अगस्त। अभी कभी आप करोगे 31 अगस्त को क्या करोगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन करोगे। अब 31 अगस्त को आपने बैलेंस कैरी डाउन किया है तो वो 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। तो लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना आपने कैरी किया है 38,250 किया है, तो ब्रॉट डाउन कितना हो जाएगा 38,250 क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। सिंपल है। चलिए अब करना है आपको परचेज अकाउंट का करना है। तो परचेज में क्या दिया, एक ही जगह पे दिया है, क्या दिया 13,500 दिया है। तो क्या करना है, इसको 13,500 रुपए को सीधा सीधा लिख लेना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, लिख लेना है 13,500 रुपया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बैलेंस क्या हो रहा है, कम पड़ रहा है, तो आप लोग क्या बोलेंगे यहाँ पे क्या होएगा, 31 अगस्त को क्या करोगे आप लोग, बाय बैलेंस कैरी डाउन, क्या करोगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन, कितना करोगे, पूरा करोगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ अमाउंट ही नहीं दिया ना बच्चों, तो पूरा क्या कर दिया, कैरी डाउन कर दिया। अब ये क्या हो गया, 30 अगस्त को क्या हो गया, कैरी डाउन, तो ये क्या हो जाएगा, 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। यहाँ पर लिखना है 1 सितंबर क्या हो जाएगा, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना है बच्चों, सिंपल है, पूरा है तो पूरा आएगा 13,500, तो 13,500 खत्म हो गया। चलिए उसके बाद क्या बोला है देखिए, सेल्स अकाउंट क्या बोला है आपको टैली करने के लिए बोला गया है, तो चलिए करिए, कितना हो गया 8,000, 8,000 प्लस कितना है 4,500, चलिए प्लस फिर कितना है 5,500, कितना आ रहा है 13,000 आ रहा है। यहाँ पे कुछ है नहीं है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, डायरेक्ट 13,000 लिखना है। यहाँ पे कुछ भी नहीं है ना, तो यहाँ पे आपको क्या करना है 13,000 रुपया लिखना है डायरेक्ट। अब यहाँ पे कुछ नहीं है तो आप क्या करोगे, बैलेंस को कैरी डाउन करोगे। तो कभी करोगे 31 अगस्त को करोगे, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, टू बैलेंस कैरी डाउन। कितना कैरी डाउन कर रहे हो आप लोग, पूरा 13,000 का 13,000 आप क्या कर रहे हो, कैरी डाउन कर रहे हो। अब 31 अगस्त को यहाँ पे क्या हो रहा है, कैरी डाउन हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। तो क्या बोलोगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन कितना हो जाएगा, 13,000 का 13,000 पूरा क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। सिंपल। फिर क्या करना है आपको, कैपिटल करना। कैपिटल में कुछ दिया है क्या, नहीं, एक ही एंट्री दिया है, क्या दिया है 40,000 दिया है। यहाँ पे कितना हो जाएगा, 40,000 हो जाएगा। यहाँ पे कुछ दिया है बच्चों, नहीं दिया है ना, तो सिंपल आपको क्या लिखना है, 40,000 ही लिखना है, बरोबर। तो आप लोग यहाँ पे क्या करोगे, 31 अगस्त को क्या करोगे, बैलेंस कैरी डाउन करोगे। उसको क्या बोलोगे, क्या बोलोगे, To balance carry down. अभी आपने यहाँ पे बैलेंस क्या किया, कैरी डाउन किया है, तो ये 31 अगस्त को हुआ है, तो ये 1 सितंबर को क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। सिंपल है। यहाँ पर लिखना है 1 September by balance brought down. कितना है बच्चों, पूरा का पूरा ब्रॉट डाउन हो जाएगा, तो 40 का 40,000 क्या हो जाएगा, ब्रॉट डाउन हो जाएगा। समझ में आया किस तरीके से किया, आगे कुछ है क्या नहीं, मतलब हमारा जितना भी सम्स था पूरा क्या हो गया, टैली हो गया, कुछ नहीं करना है। अरे आपको इतना समझना है कि जहां बैलेंस कम पड़ रहा है तो आपके जो डेट रहेगा एंडिंग का मंथ का, वो डेट डाल के आपको बैलेंस क्या करना है, कैरी डाउन कर देना है। और उसके दूसरे वाले पहले ही मंथ में, मतलब दूसरे वाले मंथ में फर्स्ट डेट को क्या करना है, आपको बैलेंस ब्रॉट डाउन कर लेना है, और आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है। अगर कैश अकाउंट में कैश अकाउंट आपका जनरल डेबिट हुआ है तो डेबिट में रिकॉर्ड करना है, बट क्या करना है, जिस अकाउंट में आप रिकॉर्ड कर रहे हो उस अकाउंट का आपको नाम यूज नहीं करना है, आपको बल्कि अपोजिट का नाम यूज करना है, जो उसके अपोजिट में क्रेडिट में रहेगा वो नाम आपको यूज करना है। यहां तक समझा? आपको देखो क्वेश्चन में लेजर बनाने बोलेगा, जनरल आपको बनाना नहीं है, बट मेरा कहने का मतलब कि जनरल अगर आप बनाओगे तो आपको पोस्टिंग करने के लिए बहुत ईजी होगा। इसके लिए मैंने हर क्वेश्चन में जनरल बना दिया आपको। तो जनरल आप बनाओगे तो आप विदाउट सोचे समझे क्या करोगे, पोस्टिंग फटाफट कर लोगे और आपका वहां पे टाइम बच जाएगा। समझा? तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझा रहेगा और आपके जो डाउट्स रहेंगे वो क्लियर हो गए रहेंगे। तो इसी तरीके से मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट सेम लेके। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते रहो, स्टडी ऑन रखना, बाय बाय।